Hello friends, this is Rahul and welcome to JRF DREAMERS. So friends, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं previous year MCQ mainly from 2017 of unit second, that is accounting and auditing of NTUGC NET Commerce. So friends, इससे प्रीवियस वीडियो में जो है हम 2018 के और 2019 के mcq डिस्कस कर चुके हैं। I hope कि आपने वो वीडियो देख ली होंगी और mcqs को जो है अच्छे से अटेम्प्ट कर लिया होगा। एंड आज की वीडियो में हम 2017 के कंटिन्यू करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप प्लीज़ लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप NTUGC NET COMMERCE की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Okay, so question number first, practical question आया हुआ है। Goodwill of the firm of X and Y is valued at 30,000। तो गुडविल दे रखी है फर्म की 30,000 रुपीज़ की। It is appearing in the books. तो जो गुडविल ऑलरेडी अपीयर्ड है बुक्स के अंदर वो है 12,000 रुपीज़ की। Z is admitted for 1/4 share. तो जेड को एडमिट किया जाता है 1/4 शेयर के लिए। What amount he is suppose to bring for goodwill. तो उसको गुडविल के लिए कितना अमाउंट लाना चाहिए। Okay, option first 3000, option second 4500, option third 7500 and option ten tenth, option fourth 10,000। तो फ्रेंड्स, पहले क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करना। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये जो गुडविल वाला जो क्वेश्चन, गुडविल वाला जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप लास्ट 10 ईयर्स को एनालाइज करो, देखो प्रीवियस ईयर करने का सबसे मेन एडवांटेज हमको यही मिल जाता है कि कौन कौन से टॉपिक में से क्वेश्चन अगेन रिपीट होने हैं, ताकि उन, उनको हम जो है अच्छे से कर सके। तो ये जो गुडविल है इसमें से ज़्यादा फॉरफीचर है, गुडविल है, इस तरह के टॉपिक्स जो है प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इनको भूल कर भी मत छोड़ कर जाना, ठीक है। So it's answer is 7500। अब 7500 कैसे आया मैं आपको बता देता हूँ। देखो, जो 12,000 की जो गुडविल है वो तो ऑलरेडी अपेयर्ड है, तो वो तो ओल्ड पार्टनर्स के बीच में क्या हो जाएगी, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। जहाँ तक बात आती है 30,000 रुपीज़ की, तो इसका जो है 1/4 शेयर जो है किसको पे करना पड़ेगा, जेड को जो है लेके आना पड़ेगा, ठीक है। तो 1/4 शेयर जो है 7500 रुपीज़ बनता है। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन सिंपल है, बस थोड़ा वो सोचते हैं ना कि घुमा फिरा के दे देते हैं। प्रैक्टिकल क्वेश्चन की यही खासियत रहती है, हम छोड़ के तो आ जाते हैं लेकिन वो आते बिल्कुल सिंपल ही हैं। चलिए ओके, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अगर हम देखें, सो अगेन एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन आया हुआ है। A limited issued a prospectus inviting application for 2000 shares. तो एक, एक कंपनी है जो कि इनवाइट करती है एप्लीकेशन 2000 शेयर्स के लिए इनवाइट करती है, लेकिन जो एप्लीकेशन है वो 3000 शेयर्स की आती है, ठीक है। अप्लाई करने वाले 3000 शेयर्स के लिए अप्लाई करते हैं। Pro rata allotment which was made on the application for two twenty four hundred. तो 3000 के लिए अप्लाई किया, लेकिन जो अलॉट किए गए वो 2400 को किए गए, मतलब कि सिक्स, सिक्स हंड्रेड जो शेयर होल्डर है उनकी एप्लीकेशन को क्या कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गया। 2400 शेयर्स को क्या करा है, 2000 शेयर्स अलॉट किए गए हैं, ठीक है। तो 24,000 को 2000 शेयर्स अलॉट किए गए, ये चीज़ याद रखना।
If A has been allotted 40 shares, how many share he have been applied for? अगर ए एक बंदा है जिसको हमने 40 शेयर्स दिए हैं तो बताओ उसने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया होगा। तो क्वेश्चन को एक बार थोड़ा क्लियरली समझ लेना कि एक लिमिटेड ए लिमिटेड कंपनी है, मानो रिलायंस कंपनी है, काफ़ी अच्छी गुडविल है, 200 शेयर के लिए भाई डिमांड करती है, लेकिन अप्लाई करने वाले 3000 शेयर्स के लिए कर देते हैं। वो क्या करती है, 600 तो ऐसे कैसे क्या कर देती है, रिजेक्ट कर देती है, और 2400 शेयर होल्डर को 2000 शेयर्स अलॉट कर देती है, ठीक है। तो बताना है कि एक पर्सन ए है जिसने 40 शेयर्स के लिए क्या, जिसको 40 शेयर्स अलॉट किए गए हैं कंपनी की तरफ से, उसने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया होगा, ठीक है। सबसे पहले थिंग तो ये कि जिसको 40 शेयर्स के लिए मान लो उसने उसको अलॉट किए गए हैं तो उसने अप्लाई ज़्यादा शेयर के लिए किया होगा, ठीक है। तो जो आंसर रहेगा वो हमारा 40 शेयर से अबव रहेगा, ये चीज़ आप याद रख लेना। तो अगर कोई आपको 40 शेयर से कम का मिले उसको तो पहले ही रिजेक्ट कर देना, ठीक है, क्योंकि 40 शेयर से अबव का ही हमारा आंसर में आने वाला है, क्योंकि अप्लाई तो ज़्यादा के लिए किया होगा तभी उसको कम अलॉट किए गए होंगे। सो खुद से अटैम्प्ट करना, उसके बाद हम इसका आंसर देखेंगे। सो let's see क्या आंसर होता है इसका। सो इट्स आंसर इज 48। अब वो 48 कैसे आया, देखो जो अप्लाइड किए थे वो कितने किए थे 2400, लेकिन अलॉट कितने किए गए थे 2000 शेयर्स, और 40 शेयर्स उसको अलॉट किए गए थे। तो हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा 48 जो है आंसर आ जाएगा। सो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको कहा जाए, अगर अप्लाइड दे रखा होता और अलॉट निकालना होता तो हमको तो ऊपर अलॉटेड रखते हैं, नीचे अप्लाइड रखते हैं, और उसका ये एक फॉर्मूला है, आपको याद रख लेना है। जनरली आपको क्वेश्चन इतना ही सिंपल मिलेगा, फॉर फ्यूचर में ज़्यादा high and higher hi fi question देखने को नहीं मिलेंगे, जैसे एक सिंपल से आपको लॉजिक लगवा के जो क्वेश्चन है वो आस्क किया गया होगा, ठीक है। सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following receipts is of revenue nature. तो आपको पहली बात एक चीज़ और क्लियर कर लेना, revenue receipts, capital receipts, revenue expenditure, capital expenditure, भूल कर भी इन टॉपिक्स को मत छोड़कर जाना, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लास्ट जितने भी वीडियोस है उसमें कई बार क्वेश्चन आपको देखने को मिला होगा, ठीक है, मैंने क्लियर भी कर चुका हूँ इसके बारे में। So which one of the following is receipts is of revenue nature, तो इनमें से कौन सी जो रिसीप्ट्स है वो रेवेन्यू नेचर की है आपको बताना है। Option first, amount realised from the sale of investment. Option second, dividend received on investment. Option third, amount borrowed from a bank. Option fourth, compensation received from municipal corporation for the acquisition of land. तो फर्स्ट वन इज योर्स, पहले खुद से अटेम्प्ट करो। अगर आपने ये यूनिट कर लिया है तो आप इसको अटेम्प्ट करते रहना साइड बाय साइड, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, कि आपने सारी यूनिट्स तो कर लिए हैं बट इन रियलिटी आपसे mcq ही नहीं अटेम्प्ट हो पा रहे हैं, प्रीवियस ही नहीं हो पा रहे हैं, तो आप एग्जाम में कैसे करोगे अटेम्प्ट। सो मेन बात यहाँ पे ये आ जाती है। चलिए आई होप आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। So its answer is third, कि amount borrowed from a bank. देखो जितने भी जो बाकी हैं, अगर हम सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, अगर इन्वेस्टमेंट एक कैपिटल रिसीट्स है, ठीक है, जो चीज़ हम रेगुलर नेचर में करते हैं वो हमारी रेवेन्यू रिसीट्स कहलाती हैं, ठीक है, जो आप डे टू डे कर रहे हो। अब हम बैंक से अमाउंट बोरो कर रहे हैं, अब एक बिजनेस चला रहे हैं तो हमारा रोज का काम है कि बैंक में जमा करवाना और बैंक से लेके आना, ठीक है, तो ये रेवेन्यू नेचर का वर्क है।
Okay, next question, which of the following is correct, not correct with reference to standard costing. तो अगेन एक स्टैंडर्ड कॉस्टिंग जो है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रीवियस जो वीडियोस की बात करूँ उसमें कई बार स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के रिगार्डिंग जो है टॉपिक, अ, क्वेश्चन आ चुका है। सो इसको भी आप क्या कर लेना, ध्यान से कर लेना। आप एक लिस्ट बना लो कि कौन कौन से टॉपिक जो है इंपॉर्टेंट आते जा रहे हैं, ताकि उनके ऊपर आप अच्छे से एनालिसिस, अच्छे से उनको स्टडी कर सको। Okay, option first, standard costing is a system where predetermined cost are used for control of entire organization. Option second, standard may be expressed in quantitative or monetary measures. Third, only adverse variance are investigated intensively. Fourth, standard is determined for each element of cost. So first one is yours. Uh, I hope कि आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। Its answer is only adverse variance are investigated investigatively. देखो, जब हम स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के अंदर जब हम स्टैंडर्ड को डिटरमाइन करते हैं, उसके साथ अपनी कॉस्ट को कंपेयर करते हैं और अगर कोई वेरिएंस आता है तो हम सिर्फ नेगेटिव वेरिएंस को ही एनालाइज नहीं करते हैं, हम पॉजिटिव वेरिएंस को भी देखते हैं। पॉजिटिव वेरिएंस को इसलिए देखते हैं ताकि हम पता लगा सके कि कहाँ हमने इंप्रूवमेंट करी है और क्या चीज़ हमारी सही चल रही है। तो इसलिए जो है हम सिर्फ नेगेटिव वेरिएंस को ही हम क्या नहीं करते, एनालाइज नहीं करते, हम पॉजिटिव वेरिएंस को भी चेक करते हैं। चलिए, तो अगेन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट टॉपिक से कॉस्ट प्रॉफिट वॉल्यूम एनालिसिस। इनके जितने भी फॉर्मूलेज हैं सारे याद कर लेना, चाहे बीईपी का हो, पीवी रेशियो का हो, कंट्रीब्यूशन, सेल, व्हाटएवर कोई भी फॉर्मूला हो, आपको इसका कोई फॉर्मूला छोड़कर नहीं जाना। तो चलिए देखते हैं question, which of the following is not correct. तो कौन सा इसमें से करेक्ट नहीं है। Margin of safety is equal to profit divide by PV ratio, PV ratio is equal to change in contribution divide by change in sale into में 100, break even point in units fix cost divide by contribution per unit, required sale to earn desired profit is equal to desired profit divided by PV ratio. So friends, first one is yours. So चलिए देखते हैं इसका answer. So its answer is required sale to earn desired profit is equal to desired profit divided by PV ratio is not correct. तो ये करेक्ट नहीं है, बाकी सारे के सारे क्या हैं, करेक्ट हैं। चलिए ओके, तो पूछ रखा है question second, schedule third of part second of the companies act deals with which of the following. तो वो किसके साथ डील करता है, ये जो शेड्यूल है इसका जो ये पार्ट है सेकंड, वो किस चीज़ के साथ डील करता है। Option first format of balance sheet, option second format of profit and loss account, option third format of trading account, option fourth format of cash flow statement. So चलिए देखते हैं। So its answer is format of profit and loss account. तो इसके जो शेड्यूल्स है कंपनीज एक्ट के काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप ध्यान से कर लेना। तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि जो शेड्यूल फर्स्ट है वो किस चीज़ को डिनोट करता है, मेमोरेंडम एंड आर्टिकल। आपको पता है कि मेमोरेंडम और आर्टिकल सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स माने जाते हैं, तो शेड्यूल फर्स्ट जो है इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स के नाम पर शेड्यूल सेकंड अगर हम बात करें डेप्रिसिएशन के, शेड्यूल थर्ड बात करें बैलेंस शीट और statement of profit and loss account, schedule fourth बात करें code of independent director, schedule fifth appointment of managing director, schedule sixth infrastructure projects, schedule seventh corporate social responsibility. Most important is schedule seventh. Corporate social responsibility जो है काफ़ी ट्रेंड में है और इसका शेड्यूल आपसे पूछा जा सकता है, तो याद कर लेना। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which one of the following statement is not true? तो इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो है ट्रू नहीं है? Option first, when there is one liquidation and one formation it is known as external reconstruction. तो जब हमारे यहाँ पे एक लिक्विडेशन होती है और एक फॉर्मेशन होती है तो उसको हम एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन कहते हैं। गुडविल और capital reserve arises only when the amalgamation in the nature of merger. तो नेचर ऑफ मर्जर में ही गुडविल अराइज होती है। थर्ड में कहता है कि under the pooling of interest method the transferee company incorporates the assets liabilities of the transferor company at book value. Fourth option कहता है कि the vendor company transfers preliminary expenses to equity share holder account. So friends, I hope आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए मूव करते हैं आंसर की तरफ। सो इट्स आंसर इज कि गुडविल और कैपिटल जो रिजर्व है वो arises only when the amalgamation in the nature of merger. नहीं, परचेज मेथड में भी हमारी गुडविल अराइज होती है। आपने देखा होगा कि हम पूरा का पूरा बिजनेस परचेज कर लेते हैं। 50 लाख का बिजनेस था, हमने 52 लाख में परचेज कर लिया, 52 लाख रुपीज में परचेज कर लिया। तो 2 लाख किस चीज़ के है? वो 2 लाख उसके गुडविल के ही दिए हैं जो हमने उसको पे करे हैं, ठीक है। तो गुडविल जो है परचेज मेथड में भी अराइज होती है। तो ये जो था स्टेटमेंट हमारी गलत थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Consolidated financial statement are prepared on the principle. तो जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो किस प्रिंसिपल के बेस पर बनाई जाती हैं? Option first, in the form companies are one entity in substance. Second, in form companies are separate, in substance they are one. Third, in form and substance the company are one entity. Fourth, in form and substance the company are separate. चलिए आंसर देखते हैं इसका। Its answer is in form and substance the company are the one entity. तो हमारी जो कंपनी है, चाहे वो फॉर्म में चाहे सब्सटेंस की बात करें, जो वो एक सिंगल एंटिटी होती है, तो उसके बेस पे जो है हमारी कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई जाती है। <clears throat> तो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है, जितने भी हम अपनी ब्रांच के और जितने हेड ऑफिस के जितने भी अकाउंट्स हैं उनको सारा को इकट्ठा करके बनाते हैं, कंसोलिडेट करके बनाते हैं, एक ही अकाउंट्स के अंदर सबके अकाउंट्स को शो कर देते हैं, जिसको हम कहते हैं consolidated financial statement. Okay, next question, match of the following का क्वेश्चन है। लिस्ट फर्स्ट में रेशियो दे रखी है, लिस्ट सेकंड में उसके रिगार्डिंग दे रखा है, तो हमको बताना है कि कौन सा किससे मैच करता है। ओके, लिस्ट फर्स्ट में acid test ratio, list second में डेप्ट सर्विस कवरेज रेशियो, लिस्ट थर्ड में sorry option option third डेप्ट equity ratio, fourth stock turnover ratio. तो हमको बताना है कि कौन सी रेशियो किस चीज़ से लिंक रखती है। लिस्ट सेकंड की अगर हम बात करें, फर्स्ट में दे रखा है प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस, सेकंड में दे रखा है एक्टिविटी एनालिसिस, थर्ड में दे रखा है लिक्विडिटी एनालिसिस, फोर्थ में दे रखा है लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी। नीचे हमें ऑप्शन दे रखे हैं, तो फर्स्ट वन इज योर्स।
सो चलिए आई होप कि आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। So its answer is fourth, that is acid test ratio की अगर हम बात करें तो वो हमारी रिलेट करती है लिक्विडिटी एनालिसिस। तो एसिड टेस्ट रेशियो आपने काफ़ी बार सुना भी होगा कि एसिड टेस्ट जो है हमारे लिक्विडिटी चेक करती है। इस रेशियो के थ्रू हम अपनी लिक्विडिटी चेक करते हैं, हमारे पास कितना जो है लिक्विड अमाउंट हमारे पास पड़ा है कि हम जिसको जो हमारा जन इजीली जो है कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। सेकंड अगर बात करें तो डेप्ट इक्विटी रेशियो, डेप्ट सर्विस कवरेज रेशियो जो है वो हमारी प्रॉफिटेबिलिटी बताती है। डेप्ट इक्विटी रेशियो जो है हमारी लॉन्ग टर्म सोल्वेंसी बताती है कि अगर कहते हैं ना कि एक कंपनी के ऊपर अगर ज़्यादा डेप्ट है तो हम मान के चलते हैं कि उसकी जो ज़्यादा लंबे समय तक वो कंपनी नहीं टिक के रह सकती अगर उसके ऊपर ज़्यादा डेप्ट है, ठीक है, तो वो हमारी लॉन्ग टर्म सोल्वेंसी बताती है। अगर हम बात करें स्टॉक टर्नओवर रेशियो, ये हमारे एक्टिविटी एनालिसिस के रिगार्डिंग बात करती है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Again match of the following का क्वेश्चन है। लिस्ट फर्स्ट दे रखा है principle of separate entity, principle of conversionism, principle of money measurement, fourth historical cost concept. And list second की बात करें तो value valuing plant and machinery at cost less depreciation, second recording punctuality and honesty of employee of an organisation, third capital contributed by proprietor is shown as liability in balance sheet, fourth valuing inventories at cost और market price whichever is less. So ये प्रिंसिपल और कंसेप्ट दे रखे हैं, इससे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो इसको भी आप अच्छे से कर लेना। सो आई होप आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए मूव करते हैं इसके आंसर की तरफ। So its answer is second, that is अगर हम बात करें सेपरेट एंटिटी, तो सेपरेट एंटिटी हमें क्या कहता है कि जो ओनर है और जो उसका जो अकाउंट है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो क्या दोनों डिफरेंट डिफरेंट थिंग है, ठीक है। तो <clears throat> capital contributed by proprietor is shown as liability in balance sheet, तो वो जो है कंपनी के लिए लाइबिलिटी है, उसका उससे कुछ लेना देना नहीं है। देखो मैंने कोई बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करा तो एटलीस्ट मैं इतने पैसे तो अपने वापस लेके ही जाऊंगा, ठीक है, वो एक कंपनी के लिए लाइबिलिटी है, वो मेरे को चुकाने ही पड़ेंगे। सो, इसका थर्ड आएगा। अगर हम बात करें principle of conservatism, its answer is four, किसका मैच करेंगे फोर्थ के साथ, value invention is at cost और market price which is less. तो कन्वर्टिज्म हमें ये बताता है कि हमें कंजर्व होकर रहना है, हम रिस्क नहीं ले सकते, तो जिसकी भी वैल्यू लेस होगी हम उसी को ही अपने अकाउंट्स के अंदर शो करेंगे, चाहे वो कॉस्ट पे हो चाहे वो मार्केट प्राइस के ऊपर हो। अगर हम बात करें प्रिंसिपल ऑफ मनी मेजरमेंट की, हम हर एक चीज़ को मनी में ही मेजर करेंगे, तो इसका क्या आएगा, recording punctuality and honesty of employees of an organisation. अगर हम बात करें हिस्टोरिकल कॉस्ट कंसेप्ट, तो इसमें क्या है, हम प्लांट एंड मशीनरी में से क्या है उसको हिस्टोरिकल कॉस्ट पे ही उसकी वैल्यू को लिखेंगे, साइड में से हम जो डेप्रिसिएशन है वो क्या करते रहेंगे, डिडक्ट करते रहेंगे। हम वैल्यू उस पर शो करेंगे जिस वैल्यू पे हमने उसको लिया था, हिस्टोरिकल कॉस्ट वैल्यू पे। चलिए next question, preparation of consolidated balance sheet of holding company and its subsidiary company is done as per. तो कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अंदर इनको मेंटेन किया जाता है, इनके अकाउंट्स को कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाई जाती है। So option first accounting standard 11, option second accounting standard 21, option third accounting standard 22, option fourth accounting standard 23। So चलिए So its answer accounting standard 21। Easy question था, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, <clears throat> amount due to outgoing partner is shown in the balance sheet as his. तो एक आउटगोइंग पार्टनर है जो छोड़ के जा रहा है, तो उसका जो अमाउंट हमने पेड करना है वो हमारे लिए क्या है, लाइबिलिटी है, एसेट है, कैपिटल है, लोन है। तो सिंपल क्वेश्चन है, so its answer is loan, कि वो हमारे लिए क्या एक लोन है, हमने उसको पे करना पड़ेगा in future. <clears throat> So thank you friends, ये जो थे क्वेश्चन थे 2017 के थे। I hope कि आपको लेवल ठीक लगा होगा। वीडियो में कोई दिक्कत आई हो, किसी भी तरह का आपको एक्सप्रेशन स्टाइल या आप कोई इंप्रूवमेंट चाहते हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके जरूर बता दिया करें। इतनी मेहनत आपके लिए ही की जा रही है, सो प्लीज़ थोड़ा कोऑपरेट किया करो यार। So thank you for listening and watching.